यूपी के रामपूर में क्राइम लगातार बढ़ता ही जा रहा है जिले में लगातार हो रही हत्याओं ने पुलिस को भी सोचने पर मजबूर कर दिया है लगातार बच्चों और बड़ों की हत्या कर उनके शव फेके जा रही हैं कल एक ही परिवार के तील लोगों की हत्या की संसनी अभी शांत में नहीं हुई कि आज सुभे रामपूर के थाना सीविल लाइन शेत्र में एक अग्यात महिला का शव इट पत्रों से बेदर्दी से कुचला हुआ मिलने से संसनी फैल गई महिला की शव को देख पर परतीत हो रहा है कि महिला से बदला लेने की नियत से उसकी हत्या कर दी गई सुचना के बाद पुलिस मोके पर पहुँचकर शव को कबजे में लेकर पंचनामा भरकर पोस्ट मार्टम के लिए जिलास्पताल रामपूर में रैफर कर दिया है वहीं मोके पर पहुँचे एडिशनल स्पी अरुन कुमार सिंग ने बताया कि एक अग्यात महिला का शव मिला है जिसका प्रथम द्रिष्टी जिसकी उम्र 25 से 30 वर्ष और सिरीटों से वार कर कुछ चला कया है ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जिसके कारण उसकी शिनाखत नहीं हो पा रही है फिलाल घटना की जाज परताल के लिए स्थानी लोगों से पूस्ट आज की जा रही है और पुलिस गंबीरता से जाज कर रही है रामपूर से समधाता रवी सैनी की रिपॉर्ट चेतर में गटना हुई है महिला का शब प्राप्त हुआ है तो क्या है पूरा मामला से पनवडिया के पास जो 29 ग्राउंड है उसके रास्ते पर एक महिला उमर उसकी 25 से 30 वर्स होगी उसका सव मिला है सिर इंग से कुचला जैसा है महिला अग्यात है पंचातनामा भर के पोष्मार्टम के लिए भेज़ दिया गया है उसकी सिनाक्त की कारिवाही का पूरा प्रयास किया जा रहा है सिनाक्त होते ही इस गटना कानावरण पुलिस निशी द्रूप से कल लेगे जैबीडी बैंक्वेट्स लाए है इंक्रेडिबल मारिज पलेस राजगराना और फानेस्ट बैंक्वेट हॉल जोती गार्डन वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning अपर्फेक्ट वेन्यो फो वेडिंग, लाँचिंग और पार्टी राजगराना और जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवारी